अरे समीर कब है अम भी आया भाई अच्छा कुछ दिनों के बाद सलीम पूरी तरह बदल गया समीर नाम का लड़का जब भी घर पे आता था सलीम उससे चुप-चुप के कुछ बाते करता था समीर की वजह से सलीम पूरी तरह बदल जा रहा था सलीम से पूछने से कोई फायदा ही नहीं था क्योंकि कुछ पूछो तो बताता ही नहीं तो मैंने ठीक किया कि समीर से ही सब पूछ लोंगी एक बात पूछों क्या वही बात जो तुम मुझसे चुपा रहे हो कुछ नहीं मैं कुछ नहीं जानता मुझसे क्यों चुपा रहे हो तुम मैंने क्या किया है मुझे तुम कुछ बताते क्यों नहीं मुझे सलीम के चिंता हो रही है तुम ही बताओ एक अभागिन को दुख देना ठीक है क्या मैं क्या करूँ मुस्से चुपा क्यों रहे हो तुम प्लीज बोलो इस शहर के एक मुसल्मान लड़की पर उसका दिल आ गया है पर उसका मामा इससे खुश नहीं है उसका नाम है मुम्ताज पर वह लड़की सलीम को इंकार कर रही है और हाँ यह जो मैंने तुमको बोला इस बारे में सलीम को मत बताना एक ऐसे चक्र व्यू में फसा दिया जहां से निकलने का कोई रास्ता नहीं घर द्वार नाते रिष्टेदार जिसके लिए सब कुछ छोड़ दिया मैंने आज वही अपने शरीर के भूक को शान्त करने के लिए मुझे धोका दे रहा है पच्छड में जो पत्ते शाक से चाहे कितने भी इमतिहान ले ले मुझसे मैं हार नहीं मानूंगी मैं लड़ूंगी आखरी सांस तक लड़ूंगी सलीम जब पूछा तभी उसके साथ जाने का मन किया पर मैं जिस स्थिती में थी उस स्थिती ने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया मेरे इस निर्णाई के परिनाम के बारे में घर की परिस्थिती के बारे में मेरे घर की दूसरे सदस्यों के बारे में मैंने बहुत सुचा सलीम मुझे अच्छा जीवन देगा इसमें मुझे कोई संदे नहीं था